हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप देख रहे हैं ये वाला जो मेरा मुर्गी है, ये क्रॉसिंग के लिए रेडी हो गया है, उसका टाइम हो गया है। तो आपको मालूम होगा पैरोट बीक का कोई भी टेल हो, लॉन्ग टेल हो, टेम्पर टेल हो, कोई भी टेल हो, उसका जो टेल वो पीछे की तरफ से रहता है। तो अब अगर टेल रहेगा तो आपका मुर-, मुर्गी और मुर्गा ठीक से क्रॉसिंग नहीं कर पाएंगे, तो जो अंडे देंगे वो इनफर्टाइल होगा, मतलब उसमें चूजे नहीं निकलेंगे। तो आप क्या करेंगे, देखिए ये वाला जो सारे पर है, जो हार्ड वाला पर है, जो आपको हाथ को सख्त लगता है, वो वाला सारे पर उसमें से खींच के निकाल दीजिए। इसी तरह उसके थोड़ा दर्द होगा लेकिन उसको निकाल दीजिए। वो क्या है कि ये वाला नहीं निकलेंगे, निकलेगा तो वो मुर्गा जो है वो मुर्गी के ऊपर ठीक से बैठ नहीं पाएगा, क्रॉसिंग कर नहीं पाएगा। ठीक है, आप जब वो निकालेंगे तो आपको क्या होगा कि इसको थोड़ा खून निकलेगा उसमें से, जहाँ से को, कोई नया वाला पर होगा, कोई पुराना वाला, ये सारे निकाल दीजिए हाथ में खींच के। काटिए मत, काटेंगे तो वो थोड़ा कांटा जैसा रह जाएगा, जब मुर्गा बैठेगा तो उसमें चुक जाएगा तो वो तुरंत खड़ा हो जाएगा, मतलब ठीक से बैठेगा नहीं, क्रॉसिंग नहीं करेगा। तो आपका जो भी अंडा होगा वो इनफर्टाइल हो जाएगा, उसमें बच्चे नहीं निकलेंगे। ठीक है, आराम से निकालिए, इसे पकड़ के हाथ से खींच के निकाल दीजिए। देखिए हाथ मार के देखिए को, कोई पर हार्ड है, जितने भी पर हार्ड होगा वो निकाल दीजिए। देखिए मैंने सारे निकाल दिया हूँ। निकालने के बाद क्या है कि उसमें से थोड़ा खून निकलेगा, खून निकलेगा तो उसमें कीड़े बैठेंगे, मक्खी फक्की सारे बैठेंगे। ये मैंने हाथ में लिया हूँ स्किन हिल, ये एक एंटी मतलब एंटीबायोटिक है, जो भी घाव ऐसा कुछ होता है तो उसमें वो काम बहुत अच्छे से काम करता है। तो मैंने निकाल के उसको स्प्रे कर दिया हूँ, ये स्प्रे वाला है। बाकी आप कोई भी लोशन लेंगे तो लोशन लगाना मुश्किल होगा, लेकिन ये स्प्रे होगा, उसको स्प्रे मार देंगे तो वो जहाँ पर खून निकलेगा वहाँ सूख जाएगा, उसमें कीड़े नहीं बैठेंगे, तो कोई इन्फेक्शन नहीं होगा। ये नहीं करेंगे तो क्या है कि आपका उसमें कीड़े बैठेंगे, बैठेंगे तो वो घाव जैसा हो जाएगा, वो मुर्गी ख़राब हो जाएगा। ये जो स्प्रे है स्किन हिल जो मेडिसिन है, ये बहुत अच्छे से काम करता है। बस निकल के छोड़ दिए, स्किन हिल है नाम इसका, वो कोई भी मेडिसिन स्टोर से मिल जाएगा। ठीक है, नमस्कार।